हेलो दोस्तों 22 फीट बाई 22 फीट का एक duplex house plan आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं। ग्राउंड फ्लोर, फर्स्ट फ्लोर दोनों ही शेयर करेंगे। कलम पोजीशंस, वॉल साइज सारा कुछ आप लोगों के साथ डिस्कस करेंगे। तो मैंने एक सब्सक्राइबर ने कमेंट किया था कि सर garage रख के 22 फीट बाई 22 फीट का एक House Plan बनाइए, तो उसी के रिगार्डिंग हम लोग लेके आए हैं। आप लोगों के हिसाब से आप लोगों का कमेंट दे के मैं हर एक प्लान डिस्कस करता हूँ। तो आज इसी प्लान के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो आगे देखते रहिए, वीडियो को एंड तक देखते रहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ प्रणब चौधरी, Civil Pathshala में सभी को स्वागत है। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। फ्रेंड्स, मेन एंट्रेंस कुछ इस तरीके के यहाँ पे देने वाले हैं एंड यहाँ से हम लोग एंटर करेंगे। यहाँ पे garage के लिए जगह रखे हैं 11 फीट बाई 13 फीट 6 इंची, बहुत ही बढ़िया साइज का एक garage हम लोग प्रोवाइड किए हैं। एंड इसके बाद एंट्री पॉइंट कुछ इस तरीके का यहाँ पे होने वाला है। ग्राउंड लेवल से प्लिंथ लेवल को हाई करके हम लोग यहाँ पे 18 इंची हाई करके रखे हैं। डी डोर प्रोवाइड किया जो कि डोर 3 फीट का है। डोर से एंटर करते ही आपको एक पैसेज जैसा मिलेगा। एंड यहाँ पे हम लोग ग्राउंड फ्लोर में एक ही बेडरूम रखे हैं जो यहाँ पे साढ़े नौ फीट बाई नौ फीट का है। आप चाहे तो यहाँ पे पूरा पोर्शन को आप ड्राइंग एरिया कर सकते हैं एंड फर्स्ट फ्लोर में दो बेडरूम दे सकते हैं। आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से मैं यहाँ पे एक बेडरूम दिया एंड पैसेज नाइन साढ़े नौ फीट बाई साढ़े तीन फीट का यहाँ पे प्रोवाइड किया। प्रॉपर वेंटिलेशन यहाँ पे मिलने वाला है इस पैसेज को। एंड बेडरूम में डोर जो दिया गया है थ्री फीट का दिया गया है। एंड यहाँ पे बेडरूम में देख सकते हैं फोर फीट का आप विंडो दे सकते हैं। बेडरूम का साइज तो नौ फीट साढ़े नौ फीट बोल ही चुका हूँ। एंड यहाँ पे एक ओपन किचन रखे हैं साढ़े दस फीट, यानी कि यहाँ से यहाँ तक का साढ़े दस फीट आपको मिल रहा है यहाँ पे एरिया प्रॉपर। यहाँ पे एक विंडो दे दिए हैं, चारों साइड खुला रहेगा। विंडो का साइज होगा चार फीट। एंड यहाँ पे एक छोटा सा थ्री फीट बाई चार फीट का आप एक किचन के लिए विंडो दे सकते हैं। प्रॉपर यहाँ पे ओपन किचन बना सकते हैं। एंड यहाँ पे एक टॉयलेट चाहिए तो टॉयलेट यहाँ पे स्टेयर के नीचे नीचे एक टॉयलेट हम लोग प्रोवाइड करेंगे साढ़े तीन फीट बाई साढ़े सात फीट का। टॉयलेट का जो डोर होगा यहाँ पे थ्री फीट ढाई फीट का दे सकते हैं आप डोर। एंड यहाँ पे जो स्टीयर पोर्शन अभी बात कर लेते हैं, यहाँ से अप करेंगे तो यहाँ पे लैंडिंग होगा, देन यहाँ से अप करेंगे तो फर्स्ट फ्लोर में पहुंच जाएंगे। साढ़े सात फीट यहाँ पे मिल रहा है आपको। एंड यहाँ से जो यहाँ तक का डिस्टेंस है दस फीट तीन इंची। ओके, आप ये ये यहाँ पे कंफ्यूजन मत होइएगा, यहाँ पे टॉयलेट का साइज हम लोग दिया है लेकिन दस फीट थ्री इंची यहाँ से यहाँ तक का है। ओके, तो टोटल ये ग्राउंड फ्लोर डिस्कस कर चुके हैं। अभी हम लोग चले जाएंगे फर्स्ट फ्लोर में। आप देख सकते हैं फ्रेंड, फर्स्ट फ्लोर कुछ इस तरीके का हम लोग के पास होने वाला है। फर्स्ट फ्लोर में देख सकते हैं यहाँ पे आपको अप होने के बाद यहाँ पे एक एरिया मिलेगा, पाँच फीट थ्री इंची बाई आठ फीट आपको मिलेगा यहाँ पे। देन यहाँ पे पैसेज मिलेगा साढ़े तीन फीट बाई साढ़े नौ फीट। दो बेडरूम आपको मिल जाएगा। फर्स्ट इस बेडरूम जो कि ग्राउंड फ्लोर में देखे थे नौ साढ़े नौ फीट बाई नौ फीट। एंड यहाँ पे और एक बेडरूम मिलेगा जिसके साथ बैल्कनी अटैच रहेगा। इस बेल इस बेडरूम का साइज होगा ग्यारह फीट बाई दस फीट थ्री इंची। प्रॉपर विंडो दिया गया है चार फीट का, बैल्कनी ग्यारह फीट बाई ढाई फीट का रहेगा फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पे। एंड बैल्कनी में डोर दिया गया है ढाई फीट का।
टॉयलेट का बात आपको यहाँ पे मिल जाएगा पाँच फीट बाई साढ़े सात फीट का। ओके, यहाँ पे जो टॉयलेट का डोर रहेगा, ये जो डोर है ये ढाई फीट का डोर दिया जाएगा। प्रॉपर यहाँ पे आप डाइनिंग, यहाँ पे छोटा सा लॉबी वगैरह प्रोवाइड कर सकते हैं, लिविंग एरिया प्रोवाइड कर सकते हैं। विंडो यहाँ पे चार फीट का दिया गया है फ्रेंड्स। अगर कुछ एक्स्ट्रा जानकारी चाहिए तो जरूर कमेंट कर सकते हैं फ्रेंड्स। एंड यहाँ पे और एक चीज़ जो मिल रहा है, आउटर एंड इनर वॉल जो मिल रहा है आपको, ये सिक्स इंची का है। आउटर इनर वॉल सिक्स इंची। अभी कलम पोजीशन के बारे में बात करेंगे तो ग्राउंड फ्लोर निकाल लेते हैं हम लोग। कलम पोजीशन कुछ इस तरीके का हम लोग प्रोवाइड करेंगे। आप देख सकते हैं कलम पोजीशंस बहुत ही बढ़िया साइज का हम लोग यहाँ पे प्रोवाइड करेंगे ताकि आप लोगों को कोई दिक्कत ना आए। कुछ इस तरीके का हम लोग कलम पोजीशंस देंगे तो one two three four five six seven eight nine, nine piece कलम देंगे। नाइन पीस कलम यहाँ पे प्रोवाइड करेंगे। वॉल साइज सिक्स इंची है। और क्या चाहिए आप लोगों को, कुछ जानकारी चाहिए तो कमेंट कीजिए। कमेंट करने के बाद ही हम लोग आप लोगों को बता पाएंगे कि क्या क्या हम लोग देंगे। एंड यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही कलरिंग करके हम लोग डिज़ाइन किए हैं। अगर आपको अच्छा लगा तो जरूर लाइक कर दीजिए फ्रेंड्स। लाइक करने से ही प्यार बढ़ता है। आप लोग, आप लोग अगर लाइक करेंगे तो हम लोग सोचेंगे कि बहुत ही अच्छा लगा है आप लोगों को। एंड कमेंट जरूर कीजिएगा। अगर कुछ डाउट रहा तो मैं आप लोगों का डाउट क्लियर कर दूंगा। यहाँ पे देख सकते हैं कैसा लगा आप मुझे बता सकते हैं। अगर अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए एंड ऐसे ही प्यार देते रहिए। आपको ये प्लान चाहिए तो मेरा वेबसाइट पे चले जाइए Civil Pathshala डॉट कॉम, वहाँ पे जाके इस प्लान को डाउनलोड कर सकते हैं। थोड़ा टाइम लगता है अपलोड करने में तो आप थोड़ा धैर्य रखिए। एंड यहाँ पे आप अगर मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, ट्विटर पे तो नीचे लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे जाकर जुड़ सकते हैं। आप मेरे से प्लान बनवाना चाहते हैं तो नीचे व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है, मेरे साथ जुड़ सकते हैं एंड आपका प्लान बना सकते हैं। आज के लिए इतना है फ्रेंड्स, थैंक यू.